Hello students, last episode में हम लोगों ने एक चैप्टर पढ़ा था। आज हम लोग एक Poem पढ़ेंगे जिसका नाम है विंड। ये Poem आपके NCERT बुक में पैटर्न में दिया हुआ है और इसे सुब्रमण्यम भारती ने Poem को कंपोज किया है। विंड के नाम से Poem है। तो आज उसी की हिंदी को, उसके एक्सप्लेनेशन को समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Poem स्टार्टिंग कुछ इस तरीके से, विंड यानी हवा के बारे में कहा गया है। तो पहले मैं थोड़ा सा इसका ओवरव्यू बता देता हूँ कि क्या चीज़ें हवा के बारे में कही गई हैं और किन बातों को इसमें मेंशन किया गया है। दरअसल इसमें हवा के रुख, हवा की ताकत और हवा के बारे में ही सारी बातें बताई गई हैं। सुब्रमण्यम भारती ने हवा से बातचीत की है। बातचीत मतलब जैसे बात करते हैं हम किसी आदमी से, तो उससे हवा से पूछा कि तुम्हारी ताकत क्या है, तुम क्या कर सकते हो और क्या पावर है तुम्हारी, ये सब तरीके की चीज़ें। तो हवा जो है वो जवाब देती है कि किस किस तरीके से वो क्या काम कर सकती है और क्या चीज़ें हो सकती हैं वो सब के बारे में। हम सभी लोग देखो अच्छी चीज़, एक अच्छी सी ये बात जानते हैं अच्छे से कि प्रकृति की ताकत बहुत बड़ी होती है। हवा जो गर्मियों के दिनों में हमें थोड़ी सी अच्छी लगती है, जब ठंडी ठंडी हवा चलती है तो बड़ा जो सुना सुहावना सा लगता है, वही हवा अगर स्पीड पकड़ ले, यानी कि हज़ार किलोमीटर, 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वो तेज़ी से हमारी तरफ आए तो तूफान कहलाएगा, आंधी कहलाएगा और वो हवा ख़तरनाक होगी, तब वो अच्छी नहीं लगेगी। तो हवा की ताकत जो है उसका मेज़रमेंट क्या हो सकता है और उसकी पहचान क्या हो सकती है, ये सुब्रमण्यम स्वामी ने बताने की कोशिश की है, सुब्रमण्यम भारती ने। तो सुब्रमण्यम भारती के बारे में थोड़ा सा बता दें कि हमारे भारत के ही हैं, ये एक तमिल पोएट थे फेमस, और इन्होंने देशभक्ति पे बहुत से Poem लिखी हुई हैं और आज़ादी के पहले इन्होंने लिखा, यानी इनका जन्म भी हुआ था 11 दिसंबर 1882 में, यानी 11 दिसंबर 1882 को उनका जन्म हुआ था और 11 सितंबर 1921 को इनकी मृत्यु भी हो गई। तो ये उस बीच जो पोएट थे इन्होंने बहुत अच्छी अच्छी कविताएं लिखी हैं। तो विंड के नाम से भी एक Poem है जो हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। तो इसमें देखिए क्या बताया है, अभी से चलिए समझते हैं। हवा से कहते हैं कि विंड जो है, हवा कम स्लोली, बहुत सॉफ्टली, बहुत ही सॉफ्टली यानी धीमे से वो हवा जो है हमारे आसपास आती है। तो हवा जो हमारे आसपास जब आती है तो हवा से ये कहते हैं कि don't break the shutters of the windows, कि मेरी खिड़कियों के, विंडो मतलब खिड़कियों के शटर्स, पल्ले, जो खिड़की के वो पल्ले होते हैं, दरवाजे, उनको शटर्स बोलते हैं। तो ये हवा से कहते हैं कि प्लीज़ यानी डोंट, उसको मत तोड़ना, यानी हवा जो है सॉफ्टली चलना मगर उसको मत तोड़ना। जब हवा चलती, खिड़की अगर खुली हुई है तो आप देखते हैं ना खटर पटर की आवाज़ होने लगती है, खिड़की का बंद होना, फिर ओपन होना, बंद होना, इस तरीके से बार बार चलने लगता है तो खटर पटर होती है और खिड़की टूट भी सकती है। तो इन्होंने हवा से कहा कि मेरी खिड़की को मत तोड़ना। Don't scatter the papers, और दूसरा फिर इन्होंने ये भी कहा कि पेपर्स यानी कागज़ को स्कैटर मत करना। स्कैटर का मतलब बिखेरना मत, उन्हें फैलाना मत। डोंट थ्रो, लेकिन आगे साथ ही यही कहा कि don't throw down the books on the shelf, कि Books को शेल्फ से, शेल्फ होता है बुक की जो अलमारी होती है Books की, इस तरीके से चौकोर सी बनी हुई होती है, खाने खाने उसमें बने होते हैं ब्लॉक टाइप के, तो वो जो शेल्फ होती है उसमें से किताबों को नीचे मत गिराना। इन्होंने यह भी कहा कि कागज़ मत फाड़ना, इन्होंने कहा खिड़कियों के दरवाजे मत तोड़ना, इन्होंने कहा शेल्फ से किताबें मत गिराना।
There look what you did. लेकिन अब हवा की तरफ देखकर ये कहते हैं जो चीज़ हवा कर चुकी थी उसके बारे में बताते हैं कि देखो तुमने क्या क्या किया है, तुमने जो जो चीज़ मना की गई थी वो सब किया। अब क्या क्या किया था, पहली लाइन में कहा है कि you threw them all down, तुमने सारी किताबों को गिरा दिया है, सबको ज़मीन पे गिरा दिया है। You tore the pages of the books, तुमने पेज जो किताबों के मौजूद थे उनको भी फाड़ दिया है। टोर का मतलब फाड़ देना और Books का मतलब किताब, पेजेस का मतलब उसके पन्ने, तो तुमने उस किताब के पन्नों को भी फाड़ दिया है। You brought rain again, और तुम आने के साथ साथ बारिश भी ले आए, यानी हवाओं से कहते हैं कि तुम बारिश भी ले आए, तेज बारिश भी साथ में आ गई तुम्हारे। You are very clever, तुम बहुत चालाक हो। एट पोकिंग फन, चीज़ों का मजाक बनाने में। पोकिंग का मतलब उंगली करना होता है, लेकिन यहाँ मजाक बनाने के लिए बोला गया है पोकिंग फन, यानी मजाक बनाने में तुम बहुत चतुर हो, चालाक हो। एट वीकलिंग, जो कमज़ोर चीज़ें होती उनका। तो आप देखते हैं ना कि हवा जब थोड़ी सी तेज़ चलने लगती है तो सबसे कमज़ोर चीज़ें जो होती हैं, कागज़, पन्ने और चादर, कपड़े, इस टाइप की जो भी चीज़ें होती हैं हवा में उड़ती हुई चली जाती हैं। अब कुछ लोग भी अगर पतले हैं तो वो भी उड़ते हुए हवा में चले जाते हैं, इस टाइप का होता है। अब वही हवा की स्पीड थोड़ी और ज़्यादा हो जाए तो जो भारी भरकम लोग हैं वो भी उड़ जाएंगे। आप हवा की ताकत का अंदाज़ा, अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि जब तूफ़ान आता है, कहीं आपने पढ़ रखा है, सुन रखा है, देख रखा है टीवी पे, तो आपको आइडिया लगा होगा कि तूफ़ान कितनी तेज़ आता है, हवा कितनी तेज़ चल सकती है। तो ये उस स्थिति में हो सकता है। फिर आगे बताया कि फ्रेल, फ्रेल का मतलब होता है कमज़ोर। फ्रेल क्रम्बलिंग, तुमने हर चीज़ को तोड़ दिया है, यानी कमज़ोर चीज़ों को तोड़ दिया है। कौन कौन सी कमज़ोर? कमज़ोर घरों को तोड़ दिया है। क्रम्बलिंग डोर्स, तुमने कमज़ोर दरवाज़ों को तोड़ दिया है। क्रम्बलिंग राफ्टर्स, तुमने छत के जो छज्जे होते हैं कमज़ोर उनको तोड़ दिया है। क्रम्बलिंग वुड, लकड़ी को तोड़ दिया है। क्रम्बलिंग बॉडीज़, तुमने कमज़ोर शरीर को भी तोड़ दिया है। जो पतले दुबले लोग हैं वो हवा में उड़ गए तो वही टूट ही जाएंगे गिरने के बाद, तो इस टाइप से उनको भी तोड़ दिया है। क्रम्बलिंग लिफ्ट्स, और तुमने बहुत से जीवन को तोड़ दिया है, यानी जीवन भी ख़त्म हो गए हैं। क्रम्बलिंग हार्ट्स, और बहुत से हृदय को तोड़ दिया है। तो हवा की जो ताकत होती है वो बहुत कुछ कर सकती है, ये सब हम लोग जानते हैं। तो इन्होंने उसी हवा से कहा है कि अगर तुम थोड़ा सा स्लो चलो तो मुझे अच्छा लगे, लेकिन तेज़ चलने में तुम काफ़ी कुछ चीज़ों को अपने साथ समेट ले जाती हो। The wind god winnows and crushes them all, लेकिन जो विंड है वो एक देवताओं के समान होता है और विनोज होता है। विनोज का मतलब होता है ओसाई करना। जैसे आप लोगों ने देखा है एक चीज़ को अगर तो पता होना चाहिए कि जब गेहूं को साफ़ किया जाता है उसके साथ जो भूसा होता है तो उसे ऊपर से ऊंचाई से गिराते हैं और पंखा पीछे लगा देते हैं ताकि हवा के माध्यम से उसके अंदर मौजूद भूसा दूर उड़कर चला जाए और गेहूं जो दाने हैं उसके उसी जगह पर गिरते रहें। तो इस प्रोसेस को ओसाना बोलते हैं, ओसाई। तो इस चीज़ को करने के लिए बोलते हैं हवा ये भी कर सकती है winnows and crushes them all, लेकिन हर चीज़ को जो है कुचल दिया। ओसा दिया मतलब शहर में जितनी हल्की फुल्की चीज़ें मौजूद थीं आसपास वो सब चली गईं और बड़ी बड़ी भारी भरकम चीज़ें रुक गईं, तो ये ओसाना हो गया। क्रशेस, जो हल्की फुल्की चीज़ें गईं उन्हें कुचल भी तो डाला, तोड़ भी डाला, तो वो क्रश भी कर दिया। इस तरीके से हुआ।
अब हम सभी से कहा है कि अगर हवा ऐसी चले तो हमें क्या करना चाहिए। He wouldn't do what you tell him. हवा पहली चीज़ तो ये समझ लीजिए कि वो कभी भी वो नहीं कर, कुछ नहीं करता है या करती है जो हम कहते हैं। प्रकृति की कोई भी ताकत, कोई भी चीज़ हमारे आपके कंट्रोल में नहीं है। हा, हवा का रुख, सूरज का उगना, सूरज का डूबना, पृथ्वी की चाल, पृथ्वी पर होने वाले समस्त प्रकार के जो भौगोलिक घटनाएँ होती हैं, जियोग्राफिकल चेंजेस, वो हमारे आसपास जितनी भी हो रही होती हैं हम कंट्रोल उसे नहीं कर सकते हैं। जो भी फिनोमिनेंस होते हैं, जो भी घटनाएँ होती हैं, वो सब नेचर के द्वारा एक्ट की जाती हैं। तो ये हमारे कहने पर हवा भी नहीं चलेगी, तो इसी प्रकार की ये चीज़ यहाँ पे पोएट ने बताई है। सो, इसलिए कहा है come let's build strong homes. तो इसीलिए आप हवा का रुख मत बदलिए, बल्कि अपने घर को मजबूत बनाइए। Let's joint the doors firmly, और अपने दरवाज़ों को मजबूती से बांधे रखिए। देखिए हवा के माध्यम से हमें कई चीज़ों को यहाँ पे जो है डिक्टेट करके हम लोगों को कुछ चीज़ों को मैसेज देने की भी कोशिश की गई है कि हमारे आसपास जब ऐसी चीज़ें होती हैं गलत, तो हमें अपने इरादों को मजबूत रखना। हवा का मतलब यहाँ पे वो है कि जो चलने वाली प्रवाह है किसी चीज़ की, हमारे अगर मजबूत इरादे किसी चीज़ में नहीं है तो वो टूट जाएंगे, हम अपने सपने को पूरा नहीं कर पाएंगे। तो हमें अपने इरादों को मजबूत रखना है, अपने दरवाज़ों को मजबूत मतलब अपने काम को भी मजबूती से रखना है। ये सारी चीज़ों को यहाँ बताया है। तो फिर आगे पोइट ने कहा है practice to firm the body, अपने शरीर को मजबूती से एक जगह रोकने का प्रयत्न कीजिए। And make the heart steadfast, अपने हृदय को मजबूत कीजिए। Do this, यही करने के बाद, यानी ऊपर जितना भी कहा है पोएट ने, अगर आप ये सब चीज़ें करते हैं, the wind will be friends with us, तो विंड यानी हवा जो है हमारी मित्र बन सकती है। And the wind blows out weak fires, और धीरे धीरे जो हवा है उसका हिस्सा कमज़ोर पड़ जाएगा, और कमज़ोरी के साथ साथ जितनी भी हमारे आसपास अगर वीक फायर्स होंगी, छोटी बत्तियां जिन्हें दिया बोलते हैं, तो हवा जो है जब भी चलती तो उन्हें बुझाते हुए चलती, तो हमें मजबूत बनना है। He makes strong fires roar and flourish, वह कहीं ना कहीं आग को जो है कई बार स्ट्रांग कर देती है, उद्वंत कर देती है, तेज जलने लगती है, और फ्लोरिश मतलब उसे और तेज करके फलित कर देती है कि लोगों को वो काफ़ी नुकसान पहुंचा सके। तो हवा जो है काफ़ी मजबूत होती है, वो छोटे मोटे दिए और जो भी आग जलती है उसको बुझा सकती है। इसके अलावा वो इस प्रकार के आग को भड़का भी सकती है और बहुत विशाल काय बना सकती है। तो इस वजह से हमें अपनी मजबूती करनी चाहिए। हवा से दोस्ती करनी है तो हमें खुद को मजबूत होना पड़ेगा। His friendship is good, उसकी दोस्ती तो अच्छी है। We praise him every day, ताकि हम उसकी हर एक तारीफ़ करते हैं, हर एक दिन प्रतिदिन उसकी तारीफ़ करते हैं, यही दोस्ती उसकी अच्छी है। तो हवा जो है हमारे आसपास अगर नहीं होगी तो हम सब जानते हैं कि सांस लेना भी हमारे लिए जो है मुश्किल हो जाएगा। हवा के माध्यम से ही ऑक्सीजन हम तक डेली साफ़ सुथरी आती है, और हवा के माध्यम से हमारे बहुत से आगे आसपास की ह्यूमिड जो है वो मेंटेन रहती है। वातावरण का जो माहौल होता है उसको बोलते हैं ह्यूमिड, तो वो सब जो है मेंटेन रहता है।
तो इन सब चीज़ों को विंड में बताने की कोशिश की है सुब्रमण्यम स्वामी ने। आई होप कि सभी को Poem अच्छे समझ में आ गई होगी। इसके रिलेटेड क्वेश्चन आंसर आप प्रिपेयर करें और Poem को भी अच्छे से प्रिपेयर करें। जिन लोगों को Poem कम क्लियर हुई है, दोबारा से आप वीडियो को देखें, दोबारा से आप इसे रिवाइंड करके फिर से वर्ड टू वर्ड समझने की कोशिश करें, आपको अच्छे से वीडियो आ जाएगा। तो ऐसे एक नए वीडियो के साथ, नए लेक्चर के साथ नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching ASHUTOSH SIR channel.